नमस्कार, NCERT Guruji में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यह है क्लास सेवन की साइंस का chapter 12 reproduction in plants. इस चैप्टर में हम जानेंगे कि प्लांट किस तरह रिप्रोड्यूस करते हैं, एक बड़े प्लांट से एक नया छोटा प्लांट किस तरह बनता है। हम इस पूरे प्रोसेस को जानेंगे, क्या-क्या तरीके हैं प्लांट्स में रिप्रोडक्शन के, हम इनके बारे में जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं इस चैप्टर को। To produce its kind is a characteristic of all living organisms. अपने तरह के नए दूसरे जीवों को पैदा करना हर लिविंग ऑर्गेनिज्म की खूबी है, कैरेक्टरिस्टिक है। मतलब ये कि हर लिविंग ऑर्गेनिज्म अपने बच्चों को जन्म देता है, रिप्रोड्यूस करता है। तो एनिमल्स की तरह प्लांट्स भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं, इसलिए वो भी रिप्रोड्यूस करते हैं, नए छोटे पौधों को जन्म देते हैं। You have already learn this in class 6। हमने ये बात क्लास 6 में सीखी है। The production of new individuals from their parents is known as reproduction. Parents से, माता-पिता से बच्चों के प्रोड्यूस होने को, उत्पन्न होने को हम रिप्रोडक्शन कहते हैं। तो ये आपकी रिप्रोडक्शन की डेफिनेशन है। But how do plants reproduce? तो यहाँ तो हमने रिप्रोडक्शन के बारे में जाना कि पेरेंट्स से जब नए इंडिविजुअल्स, नए ऑर्गेनिजम्स प्रोड्यूस होते हैं, पैदा होते हैं, तो उसे हम रिप्रोडक्शन कहते हैं। लेकिन ये रिप्रोडक्शन प्लांट्स में किस तरह होता है, इस चैप्टर में हम इसी के बारे में डिस्कस करेंगे। There are different modes of reproduction in plants which we shall learn in this chapter. Plants में रिप्रोडक्शन करने के अलग-अलग तरीके हैं, मोड्स मतलब तरीके, तो इन्हीं तरीकों के बारे में हम जानेंगे अपने इस चैप्टर में। तो आइए शुरू करते हैं। पहला सेक्शन हमारा 12.1 मोड्स ऑफ रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन के तरीके। और ये प्लांट्स के संदर्भ में है, प्लांट्स के बारे में है कि प्लांट्स में रिप्रोडक्शन के कौन-कौन से तरीके हैं। In class 6 you learn about different parts of a flowering plant. एक पौधा जिसमें फूल लगता है उसके अलग-अलग अंगों के बारे में, उसके अलग-अलग हिस्सों के बारे में हमने क्लास 6 में पढ़ा है। Try to list the various parts of a plant and write the functions of each. एक पौधे के अलग-अलग हिस्सों को लिस्ट करने की कोशिश कीजिए, लिखने की कोशिश कीजिए। जैसे कि प्लांट का एक पार्ट हुआ पत्ता, दूसरा पार्ट हुआ उसकी जड़। तो इस तरह से प्लांट के पार्ट्स को आइडेंटिफाई करके उन्हें लिस्ट कीजिए और प्लांट के उस पार्ट का क्या फंक्शन है, वो पार्ट क्या काम करता है, वो बताने की कोशिश कीजिए। जैसे प्लांट में पत्ते हैं, लीव्स हैं, उनकी जड़ें हैं, रूट्स हैं, उनका तना है, स्टेम है। तो ये लीफ, स्टेम और रूट का क्या-क्या फंक्शन है, ये लिखने की कोशिश कीजिए। Most plants have roots, stems and leaves. तो ज़्यादातर जो पौधे हैं, ज़्यादातर जो प्लांट्स हैं, उनमें रूट्स होता है, मतलब उनकी जड़ें होती हैं, उनमें स्टेम्स होते हैं, उनमें तना होता है, उनका जो शरीर है वो होता है, और उनमें पत्ते होते हैं, उनमें लीव्स होते हैं।
These are called the vegetative parts of a plant. तो ये जो रूट, स्टेम और लीव्स को अगर हम एक साथ रख दें, एक बकेट में रख दें, या फिर अगर इन तीनों को हम एक साथ बुलाना चाहें तो इन्हें हम वेजिटेटिव पार्ट्स कहते हैं। इन तीनों को मिलाकर एक नाम दिया गया है जिसे हम वेजिटेटिव पार्ट्स कहेंगे। तो आगे जब कभी भी वेजिटेटिव पार्ट्स की चर्चा हो तो आप समझें कि रूट, स्टेम और लीव्स के बारे में एक साथ कहा जा रहा है। तो वेजिटेटिव पार्ट सुनकर बच्चे कभी-कभी घबरा जाते हैं कि ये क्या नई चीज आ गई। तो रूट, स्टेम और लीव्स को ही हम एक साथ मिलाकर वेजिटेटिव पार्ट्स कहते हैं, यह आपको ध्यान रखना चाहिए। After a certain period of growth most plants bear flowers. पौधे जब कुछ बड़े हो जाते हैं तब उनमें फूल लगना शुरू होता है। You may have seen the mango tree flowering in spring. वसंत ऋतु में, स्प्रिंग सीजन में आपने आम के पेड़ में फूल लगते देखा होगा। It is these flowers that give rise to juicy mango fruit we enjoy in summer. तो आम के पौधे में स्प्रिंग सीजन में जो ये फ्लावर्स लगते हैं, आगे चल के यही फ्लावर्स फल देते हैं। आम का फल जो हम गर्मी में खाते हैं, ये इन्हीं फूलों के बाद आता है। We eat the fruits and usually discard the seeds. तो आम का फल हम खा लेते हैं और उसकी जो गुठली है, उसका जो सीड है, बीज है, वो हम फेंक देते हैं। Seeds germinate and form new plants. तो आम का ये जो बीज हमने फेंक दिया, ये जर्मिनेट करता है, अंकुरित होता है और उससे एक नया आम का पौधा जन्म लेता है। So what is the function of flower in the plants? तो फ्लावर हमने देखा कि सबसे पहले फ्लावर आया, उसके बाद आम के पौधे में फल लगे, फल को हमने खाया, खाकर हमने बीज फेंके और बीज से एक नया आम का पेड़ उगा। तो अब बताइए कि पौधे में फूल का क्या काम था, फ्लावर का क्या फंक्शन था, फ्लावर ने कौन सा रोल निभाया? तो उसका आंसर है कि flowers perform the function of reproduction in plants. तो प्लांट में रिप्रोडक्शन कराने के लिए ये फ्लावर ही हैं। Flowers are the reproductive parts. तो प्लांट्स में अगर आपसे रिप्रोडक्टिव पार्ट पूछा जाए तो आप फ्लावर कहेंगे। आपको याद रखना चाहिए कि flowers are the reproductive parts of a plant. There are several ways by which plants produce their offsprings. Offsprings का मतलब बच्चे, मतलब नए प्लांट्स। तो यहाँ कहा जा रहा है कि ऐसे बहुत सारे तरीके हैं जिससे प्लांट्स अपने बच्चों को जन्म देते हैं, अपने ऑफस्प्रिंग्स को जन्म देते हैं। These are categorized into two types. इन्हें दो तरीकों में, दो भागों में बांटा गया है। पहला तरीका है एसेक्सुअल और दूसरा तरीका है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो प्लांट्स में रिप्रोडक्शन के दो तरीके हुए, पहला एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, दूसरा sexual reproduction. In asexual reproduction plants can give rise to new plants without seeds. तो अगर आपसे एसेक्सुअल Reproduction के बारे में पूछा जाए कि प्लांट्स में एसेक्सुअल Reproduction क्या होता है, तो आप ऐसा बताएंगे कि वैसे प्लांट्स जो बिना सीड के, बिना बीज के नए पौधों को जन्म देते हैं, वे प्लांट्स एसेक्सुअल Reproduction करते हैं। मतलब एसेक्सुअल Reproduction में हमें बीज की जरूरत नहीं होती, सीड की जरूरत नहीं होती। वहीं अगर सेक्सुअल Reproduction की बात करें कि प्लांट में सेक्सुअल Reproduction किस तरह होता है, तो उसके बारे में है कि in sexual reproduction new plants are obtained from seeds. Plants में अगर हम सेक्सुअल Reproduction की बात करें तो पौधे बीज से जब जन्म लेते हैं तो वो Reproduction का जो टाइप है वो सेक्सुअल Reproduction है। तो आप ये याद रखें कि एसेक्सुअल Reproduction में बीज का इस्तेमाल नहीं होता और सेक्सुअल Reproduction में बीज का इस्तेमाल होता है, और ये प्लांट के केस में है। तो I hope कि यहाँ तक आपका क्लियर है। आइए पहेली क्या सोच रही है ये देखते हैं। Paheli thought that new plants always grow from seeds. पहेली ने हमेशा से यही सोचा है कि जो नए पौधे हैं वो बीज से ही जन्म लेते हैं। But she has never seen the seeds of sugar cane. आपने गन्ने का कभी बीज देखा है, या फिर पोटैटो का, आलू का बीज देखा है आपने, या फिर गुलाब का बीज देखा है आपने? तो ये पौधे कुछ ऐसे पौधे हैं जो बिना बीज के रिप्रोड्यूस करते हैं, एसेक्सुअल Reproduction करते हैं। She wants to know how these plants reproduce. तो पहेली जानना चाहती है कि जब इन प्लांट्स के बीज हमने नहीं देखे हैं, इन प्लांट्स के बीज नहीं होते हैं, तो ये रिप्रोड्यूस कैसे करते हैं, अपने बच्चों को किस तरह जन्म देते हैं, एक बड़े प्लांट से छोटा प्लांट किस तरह बनता है। तो इसका आंसर है एसेक्सुअल Reproduction. एसेक्सुअल Reproduction से इस तरह हो पाता है। क्या है एसेक्सुअल Reproduction, आइए देखेंगे। In asexual reproduction new plants are obtained without production of seeds. Asexual reproduction में हमें नए पौधे मिल जाते हैं बिना बीज से, बिना बीज का सहारा लिए, बिना बीज के प्रोड्यूस हुए, तो सीड की जरूरत नहीं होती एसेक्सुअल Reproduction में। तो एसेक्सुअल Reproduction के अंदर ही हम पढ़ते हैं vegetative propagation. Vegetative propagation वो तरीका है जिससे एसेक्सुअल Reproduction परफॉर्म होता है। मतलब एसेक्सुअल Reproduction का एक टाइप है vegetative propagation. आइए देखें vegetative propagation क्या है। It is a type of asexual reproduction in which new plants are produced from roots, stems, leaves and buds. तो ये प्लांट के पार्ट्स के नाम दिए हुए हैं। तो अगर प्लांट के इन पार्ट से, एक पौधे के रूट से, उनकी जड़ों से, या फिर उनके तने से, स्टेम से, या फिर उनके लीव से, उनके पत्तों से, या फिर बड से, कलियों से अगर नए पौधे प्रोड्यूस होते हों तो उस तरह के Reproduction को हम एसेक्सुअल Reproduction कहेंगे। Since reproduction is through the vegetative parts of the plant, अब हमने देखा था कि वेजिटेटिव पार्ट्स क्या होते हैं, रूट, स्टेम और लीव्स को हम वेजिटेटिव पार्ट कह रहे थे एक साथ।
तो यहाँ भी रूट, स्टेम और लीव्स हैं, बड्स एक अलग एडेड है। तो चूंकि ये भी vegetative propagation में मदद करता है इसलिए इसे भी वेजिटेटिव पार्ट कह रहे हैं। तो अगर हमसे पूछा जाए कि vegetative propagation क्या है तो हम ये बताएंगे कि जब Reproduction वेजिटेटिव पार्ट्स के थ्रू होता है, मतलब रूट, स्टेम, लीफ और बड्स के थ्रू हो, तो वैसे Reproduction को हम vegetative propagation कहते हैं। और ये vegetative propagation एसेक्सुअल Reproduction का एक टाइप है। आइए देखें activity 12.1, cut a branch of rose और चंपा विथ अ नोड। ये नोड का मतलब कली है, ये फूल की कली ना समझिएगा, ये पौधे पर एक उभार की तरह होता है, एक निशान की तरह होता है, जहां से नए पौधे जन्म लेते हैं। पौधे पर नई ब्रांचेस जहां से ओरिजिनेट करती हैं, जहां से निकलती हैं, उसे हम नोड कहते हैं। तो हमें एक गुलाब या चंपा का एक कटिंग लेना है, एक ब्रांच लेना है। This piece of branch is termed a cutting. तो अगर हम रोज की बात करें, गुलाब की बात करें, तो गुलाब के पौधे का अगर आप एक ब्रांच लेंगे, एक डाल लेंगे, एक शाखा लेंगे, तो उसमें और भी ब्रांचेस होंगी। तो ये ब्रांच आप काट कर निकालेंगे गुलाब के पौधे से, तो इसीलिए इसे एक कटिंग कहते हैं, एक काटा हुआ ब्रांच। आप इसे इस तरह याद रख सकते हैं। तो ये जो गुलाब के पौधे से हमने ब्रांच को, शाखा को काटा, इसे अब मिट्टी में, सॉइल में बरी कर देंगे, दबा देंगे, लगा देंगे पौधे को। और node is a part of the stem और branch at which a leaf arises. तो नोड ये ऐसा पॉइंट है जहां से पत्ते निकलते हैं या ब्रांचेस निकलती हैं। Water the cutting every day and observe its growth. तो ये जो गुलाब का एक ब्रांच हमने काट कर निकाला और मिट्टी में लगाया है, उसे हर रोज पानी दें। Observe and record the number of days taken for root to come out. रोज उस अपने गुलाब के कटिंग में पानी दीजिए और ये नोटिस कीजिए कि कितने दिनों बाद उस कटिंग में जड़ आना, मतलब उसमें रूट्स आने शुरू हो जाते हैं, कितने दिन लगते हैं रूट्स को आने में। And new leaves to arise, नई जड़ों को आने में कितने दिन लगते हैं और नई पत्तियों को आने में कितने दिन लगते हैं, ये दोनों ही टाइम आप नोट कीजिए। Try the same activity by growing money plant in a jar of water and record your observation. इसी एक्टिविटी को आप कर सकते हैं एक मनी प्लांट ग्रो करने में। एक मनी प्लांट का कटिंग लेकर शीशे की एक जार में रखेंगे तो आप आसानी से नोट कर पाएंगे कि कितने दिनों बाद जड़ें आ रही हैं और कितने दिनों बाद नई पत्तियों का आना शुरू हो रहा है। तो यहाँ पे एक गुलाब की कटिंग की फोटो है, ये नोड दिखाया गया है जहाँ से नई पत्तियां निकलती हैं या नए ब्रांचेस निकलते हैं।
यहाँ एक बड को दिखाया गया है, एक कली को दिखाया गया है। You must have seen flower buds developing into flowers. आपने फूल की कलियों को फूल बनते देखा होगा। Apart from flower buds there are buds in the axil, point of attachment of leaf at the node of leaves which develop into shoots. तो यहाँ एक नया टर्म आया है एक्सिल। ये एक्सिल क्या है इसके बारे में बताया गया है कि एक्सिल वो पॉइंट है, वो जगह है जहाँ पे लीफ और नोड मिलते हों, जहाँ पे लीफ और नोड जुड़े हुए हों। तो हमने देखा कि ये नोड है और यहाँ से अगर पत्ते निकले हों तो ये वाला पॉइंट एक्सिल कहलाएगा। अच्छा, तो हमने अभी एक्सिल के बारे में जाना। अब कहा जा रहा है कि हमने फूल की कलियां देखी हैं, वैसी कलियां जो आगे चलकर फूल बन जाती हैं, लेकिन एक दूसरी तरह की भी कलियां होती हैं जो फूल नहीं बनती और वो कलियां इस एक्सिल की जगह पे पाई जाती हैं। और इन कलियों का क्या होता है ये देखिए, विच डेवलप इनटू शूट्स। तो ये कलियां आगे जाकर ब्रांचेस में, मतलब नई शाखाओं में ग्रो करते हैं। इन बड्स से नए ब्रांचेस, नए शूट्स निकलते हैं। हमने रूट और शूट के बारे में पढ़ा है। शूट मतलब ऊपर वाला हिस्सा, रूट मतलब जो जड़ है हमारी। These buds are called vegetative buds. तो आपसे पूछा जा सकता है कि वेजिटेटिव बड्स क्या होते हैं, तो ये भी एक तरह की कली ही है, लेकिन ये फूल नहीं बनती और ये एक्सिल पे पाई जाती है। एक्सिल वो पॉइंट है जहाँ पे लीफ और नोड मिलता है। यहाँ पे जो कली पाई जाती है और जो फूल में नहीं बदलती, जहाँ से नए शूट्स निकलते हैं, नए ब्रांचेस निकलते हैं, उसे हम वेजिटेटिव बड्स कहते हैं। A bud consists of a short stem around which immature overlapping leaves are present. ये जो बड है हमारा वेजिटेटिव बड, इसमें एक छोटा स्टेम होता है, छोटा तना होता है, जिसके चारों तरफ इमैच्योर छोटी-छोटी पत्तियां होती हैं, प्रेजेंट होती हैं। Vegetative buds can also give rise to new plants. तो इस तरह के जो वेजिटेटिव बड्स हैं इनसे भी नए पौधे जर्मिनेट हो सकते हैं, नए पौधे डेवलप हो सकते हैं। आइए देखें हम एक्टिविटी 12.2। टेक अ फ्रेश पोटैटो, एक फ्रेश आलू लीजिए। Observe the scars on it with the help of a magnifying glass. तो जो आलू के ऊपर धब्बे हैं उनको ऑब्जर्व करने की कोशिश कीजिए एक मैग्नीफाइंग ग्लास की मदद से। जैसे कि आप आलू देखेंगे तो एक आलू पर आपको इस तरह के ये छोटे-छोटे धब्बे दिखाई देंगे, तो इन्हें आप बिना मैग्नीफाइंग ग्लास के भी नोटिस कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो यहाँ इन्हीं स्कार्स की बात हो रही है, इन्हीं धब्बों की बात हो रही है। You may find buds in them. तो अगर आप मैग्नीफाइंग ग्लास लगाकर इन स्कार्स को देखेंगे तो आपको इसमें से बड्स दिखाई देंगे।
ये वेजिटेटिव बड्स हैं, इस तरह के बड्स जो आगे चल के शूट में बदलने वाले हैं, आगे चल के पौधे में ग्रो होने वाले हैं। तो इस तरह के बड्स आपको दिखाई देंगे एक फ्रेश पोटैटो में अगर आप मैग्नीफाइंग ग्लास लगाकर देखते हैं तो। These scars are also called eyes. तो आलू में इन धब्बों को आलू की आँखें कहते हैं, आलू की आँख कहते हैं इसे। किसान जब आलू की रोपाई करते हैं तो इन आँखों का बड़ा महत्व होता है। वो आलू को इस तरह काटते हैं कि इनकी आँखें एक साथ हो और एक आलू के चार पाँच टुकड़े करके लगाए जाते हैं और वो टुकड़े आगे चलकर पूरा आलू का पौधा बनते हैं और वो हमें एक पूरा आलू देते हैं। तो अभी के लिए ये जानिए कि आलू पर ये जो धब्बे होते हैं इन्हें हम आलू की आँखें कहते हैं, आईज कहते हैं। Cut the potato into small portions each with an eye and bury them in the soil. तो आलू को अब उसी तरह काट लीजिए जिस तरह किसान काटते हैं, जैसे कि एक हिस्सा इस वाले आई के साथ, दूसरा हिस्सा इस वाले आई के साथ, तीसरा हिस्सा इस वाले आई के साथ। तो जितने भी आईज हैं उनको अलग-अलग कर लीजिए, इस तरह से आलू को काटिए और उन्हें मिट्टी में लगा दीजिए, मिट्टी में बरी कर दीजिए। Water the pieces regularly for a few days and observe their progress. अब ये जो पीसेस, ये जो आलू के कटे हुए टुकड़े आपने मिट्टी में बरी किए, मिट्टी में लगाए, इन्हें रोज पानी दीजिए कुछ दिनों तक। What do you find? तो जब आप उन्हें पानी देंगे तो आप देखेंगे कि उन कटे हुए आलू के पीसेस में से शूट निकलना शुरू होगा, पौधा ग्रो करना शुरू करेगा। Likewise you can also grow ginger और टर्मरिक। तो इसी तरह इन स्कार्स को काट कर छोटे-छोटे टुकड़ों में आप अदरक या हल्दी भी उगा सकते हैं, टर्मरिक भी उगा सकते हैं। ब्रायोफाइलम, ब्रायोफाइलम एक प्लांट का नाम है जो अपने पत्तों से रिप्रोड्यूस करता है। इसे स्प्राउट लीफ प्लांट कहते हैं। इसके पत्ते जर्मिनेट होते हैं, इसके पत्ते अंकुरित होते हैं, मतलब इसके पत्तों में से नया पौधा निकलता है। अगर आप इसकी इमेज देखना चाहिए तो ये है एक ब्रायोफाइलम लीफ। आप देखेंगे यहाँ पे जो ये मुड़ाव है इनके पत्तों में, यहीं से एक नया प्लांट जर्मिनेट हो रहा है। तो ये पत्ता कुछ इस तरह का होता है और यहाँ से एक नया पौधा जर्मिनेट होता है, इसीलिए इसे स्प्राउट लीफ प्लांट कहते हैं। स्प्राउट का मतलब अंकुरन, अंकुरित होना, जर्मिनेट होना। तो ऐसा प्लांट जिसके पत्ते जर्मिनेट होते हों, स्प्राउट होते हों, वो है हमारा ब्रायोफाइलम। तो आइए जानें ब्रायोफाइलम के बारे में। Bryophyllum has buds in the margins of leaves. Margins मतलब ये जो आपको मुड़ाव दिख रहा है, यहाँ पे जो ये वाला पोर्शन है जहाँ पे ये मुड़ा है, इसे ही मार्जिन कह रहे हैं। तो इन्हीं मार्जिन्स में बड होता है, छोटे-छोटे वेजिटेटिव बड्स होते हैं जो आगे चलकर एक प्लांट को जन्म देते हैं। If a leaf of this plant falls on a moist soil, each bud can give rise to a new plant. अगर ब्रायोफाइलम प्लांट का एक पत्ता एक नमी वाले मिट्टी पे अगर गिर जाए, ऐसी मिट्टी जहाँ पे नमी है, जहाँ पे पानी का कुछ अंश है, वहाँ पे अगर ब्रायोफाइलम का एक पत्ता पहुँच जाए, गिर जाए, तो ये जो बड्स इसके इन मार्जिन्स में हैं वहाँ से नए नए पौधे उग सकते हैं। Roots of some plants can also give rise to new plants. कुछ ऐसे भी पौधे हैं जिनकी जड़ों से नया पौधा जन्म ले सकता है। Sweet potato and dahlia are examples. तो ऐसे पौधे जिनकी जड़ों से नया पौधा जन्म लेता है उनका एग्जाम्पल है स्वीट पोटैटो और डालिया। इनकी इमेजेज शायद नहीं है, नहीं है। आप डालिया या स्वीट पोटैटो अगर गूगल करेंगे तो आपको इनकी इमेजेज आसानी से मिल जाएंगे। तो ये ऐसे पौधे हैं जिनकी जड़ों से नया पौधा निकलता है। प्लांट सच एज कैक्टाई और कैक्टी आप पढ़ें इसे, produce new plants when their parts get detached from the main plant body. अब ये कैक्टी क्या है? तो हमने कैक्टस के बारे में जाना है। तो कैक्टस का सिंगुलर है कैक्टी या कैक्टाई, आप इसे जिस तरह भी उच्चारण करें। तो कैक्टस चूंकि बंच में होता है, गुच्छे में होता है, इसीलिए उसे कैक्टस कहते हैं। अगर उसके एक स्टेम को पकड़ें, अगर एक कैक्टस की बात करें तो उसे कैक्टाई कहेंगे या कैक्टी कहेंगे, मतलब कैक्टी कैक्टस का सिंगुलर है। तो अगर हम कैक्टी की बात करें, कैक्टस की बात करें, तो इनका एक पार्ट, इनका एक टुकड़ा अगर प्लांट से डिटैच हो जाता है, टूट जाता है, तो वो भी नए प्लांट को जन्म दे सकता है। Each detached part can grow into a new plant. Cactus के प्लांट का हर एक टुकड़ा एक नए कैक्टस के प्लांट को जन्म दे सकता है, प्रोड्यूस कर सकता है। अब बूझो यहाँ सोच रहा है, Boojho wants to know if there are any advantage of vegetative propagation. Vegetative propagation के क्या कुछ एडवांटेजेस भी हैं? तो हाँ बिल्कुल, vegetative propagation के एडवांटेजेस हैं और वो क्या हैं उन्हें यहाँ बताया गया है। तो अगर आपसे vegetative propagation के एडवांटेजेस के बारे में पूछा जाए तो आप ये लिखिएगा, plants produced by vegetative propagation take less time to grow. ये पहला एडवांटेज हुआ कि ऐसे पौधे जो vegetative propagation से प्रोड्यूस होते हैं वो बड़े होने में, ग्रो करने में कम समय लेते हैं। And bear flowers and fruit earlier than those produced from seeds. वैसे पौधे जो बीज से जन्म ले रहे हैं उनसे ये vegetative propagation वाले प्लांट्स जल्दी बड़े होते हैं और जल्दी इनमें फल और फूल आते हैं बीज वाले प्लांट्स के मुकाबले। तो ये इनका एक एडवांटेज है। दूसरा एडवांटेज क्या है कि new plants are exact copies of the parent plant as they are produced from a single parent. इसे समझने के लिए आपको सेक्सुअल Reproduction की थोड़ी समझ होनी चाहिए। आप अगर सेक्सुअल Reproduction को देखें तो सेक्सुअल Reproduction में हमेशा पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं, एक मेल और एक फीमेल प्लांट इन्वॉल्व होता है, तभी जाकर ये सेक्सुअल Reproduction होता है और इससे एक नया प्लांट बनता है। चूंकि दो प्लांट इन्वॉल्व हैं एक तीसरे प्लांट को पैदा करने के लिए, तो अगर तीसरे प्लांट की खूबियों की बात करें तो तीसरे प्लांट में कुछ पहले प्लांट की खूबियां होंगी और कुछ दूसरे प्लांट की खूबियां होंगी, मतलब दोनों ही पेरेंट की खूबियां होंगी उसके चाइल्ड में। जैसा कि इंसानों में होता है कि बच्चों में मम्मी और पापा दोनों की कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, दोनों के गुण होते हैं, उसी तरह सेक्सुअल Reproduction से पैदा होने वाला प्लांट दोनों ही पेरेंट प्लांट का गुण रखेगा। वही अगर एसेक्सुअल Reproduction की बात करें तो यहाँ चूंकि एक अकेला प्लांट नए प्लांट्स को प्रोड्यूस कर रहा है, तो जो नए प्लांट्स प्रोड्यूस हो रहे हैं उनमें वेरिएशंस का, उनमें बदलाव का कोई चांस नहीं है, बदलाव की कोई संभावना नहीं है। इसलिए जो नए प्लांट्स प्रोड्यूस होंगे वो बिल्कुल अपने पेरेंट्स की तरह होंगे, मतलब जो कैरेक्टरिस्टिक उसके पेरेंट में थी वही कैरेक्टरिस्टिक्स उसके ऑफस्प्रिंग में भी होगी। पेरेंट प्लांट और चाइल्ड प्लांट में जो खूबियां होंगी वो एक जैसी होंगी। तो vegetative propagation के ये फायदे हुए। Later in this chapter you will learn that plants produced by sexual reproduction have characters of both the parents. Sexual reproduction के बारे में मैंने आपको बताया कि सेक्सुअल Reproduction से नए प्लांट के प्रोड्यूस होने के लिए चाहिए कि दो प्लांट मिलके एक तीसरे प्लांट को जन्म दें। तो अगर ऐसा हो रहा है तो जो तीसरा प्लांट जन्म ले रहा है उसमें दोनों ही पेरेंट प्लांट की खूबियां होंगी, कैरेक्टरिस्टिक्स होंगी। Plants produce seeds as a result of sexual reproduction. तो सेक्सुअल Reproduction परफॉर्म होने के बाद प्लांट्स सीड प्रोड्यूस करती हैं, बीज प्रोड्यूस होते हैं और इन बीजों से ही नए पौधे जन्म लेते हैं। तो सेक्सुअल Reproduction का जो प्रोडक्ट है वो सीड है प्लांट के केस में। तो ये vegetative propagation के बारे में था, ये पूरा सेक्शन हम पढ़ रहे थे vegetative propagation का। तो आइए अब अगला सेक्शन पढ़ेंगे हम budding. तो budding क्या है ये जानते हैं। You have already learned about the tiny organisms like yeast can be seen only under a microscope. हमने छोटे ऑर्गेनिजम्स के बारे में पढ़ा है जैसे कि यीस्ट, जो कि केवल एक माइक्रोस्कोप की सहायता से ही देखा जा सकता है। ऐसे ऑर्गेनिजम्स को माइक्रो ऑर्गेनिज्म कहते हैं। बहुत छोटे ऑर्गेनिजम्स, सूक्ष्म जीव, जिन्हें केवल माइक्रोस्कोप से देखा जा सके। माइक्रोस्कोप एक ऐसा डिवाइस है जिससे छोटे ऑर्गेनिजम्स को देखा जाता है जो हमें अपनी आंखों से दिखाई नहीं देते, उतने छोटे ऑर्गेनिजम्स को देखने के लिए ये इंस्ट्रूमेंट है माइक्रोस्कोप। और एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म जिसकी बात हो रही है वो है यीस्ट, जिन्हें केवल माइक्रोस्कोप से देखा जा सकता है। These grow and multiply every few hours if sufficient nutrients are made available to them. ये जो यीस्ट हैं ये हर घंटे मल्टीप्लाई करते हैं, मतलब इनकी संख्या हर घंटे बढ़ती है, ये रिप्रोड्यूस करते हैं। और ऐसा ये कब कर पाते हैं? जब उन्हें पर्याप्त मात्रा में न्यूट्रिएंट्स मिलते हों। उनका जो भोजन है, जो खाना है, जिनसे उन्हें न्यूट्रिशन मिलती है, अगर वो पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध है तो यीस्ट की संख्या हर घंटे बढ़ती जाती है। Remember that yeast is a single celled organism. याद रखिए कि यीस्ट एक सिंगल सेल वाला ऑर्गेनिज्म है। यीस्ट एक ही सेल से बना होता है, जैसे कि हम ह्यूमन बीइंग्स बहुत सारे सेल्स को मिलाकर बने हैं, मिलियंस ऑफ सेल्स को मिलाकर बने हैं। यीस्ट एक अकेला सेल होता है और यही कारण है कि वो इतनी जल्दी मल्टीप्लाई कर पाता है, इतनी जल्दी अपनी संख्या को बढ़ा पाता है। Let us see how they reproduce. आइए देखें यीस्ट किस तरह रिप्रोड्यूस करता है, अपनी संख्या को किस तरह बढ़ाता है। Activity 12.3 to be demonstrated by the teacher. ये एक्टिविटी आपको आपके टीचर दिखाएँगे। इसमें क्या है आइए हम यहाँ भी देखेंगे। Take a piece of yeast cake और yeast powder from a bakery और अ केमिस्ट शॉप। हमें यीस्ट का केक लेना है जो कि मार्केट में अवेलेबल है, या फिर यीस्ट का पाउडर लेना है, ये भी आपको बेकरी या केमिस्ट शॉप से मिल जाएगा। Take a pinch of yeast and place it in a container with some water. हमें एक चुटकी यीस्ट पाउडर का लेना है और उसे एक कंटेनर में रखेंगे, एक बाउल में रखेंगे छोटे से, जिसमें थोड़ा पानी होगा। Add a spoonful of sugar and shake to dissolve it. पानी में हम थोड़ी चीनी मिलाकर उसे घुला लेंगे। Keep it in the warm part of a room और अपने इस कंटेनर को हम अपने कमरे के गर्म हिस्से पर रखेंगे। After an hour put a drop of this liquid on a glass slide and observe under a microscope. तो इस कंटेनर में जिसमें हमने एक चुटकी यीस्ट, पानी और चीनी का घोल रखा है और इसे हमने कमरे में एक घंटे तक छोड़ कर रखा था, इसकी एक बूंद हम ग्लास पर रखेंगे, ग्लास स्लाइड पर रखेंगे, एक शीशे के टुकड़े पर रखेंगे और उसके बाद इसे ऑब्जर्व करेंगे माइक्रोस्कोप की सहायता से। You may see the formation of new yeast cells. तो आपको माइक्रोस्कोप में नए यीस्ट के सेल्स बनते दिखाई देंगे, कुछ इस तरह से जैसा इस इमेज में दिखाया गया है। शुरुआत में ये पहला यीस्ट सेल था, आप देखेंगे ये सेल है, इसकी बॉडी है और ये न्यूक्लियस है। जब ये रिप्रोड्यूस करना शुरू होता है तो उसका ये प्रोसेस है। यीस्ट एक बड डेवलप करता है, कुछ इस तरह का निकला हुआ हिस्सा, इसे बड कहते हैं। आप ध्यान देंगे यहाँ पे इसका न्यूक्लियस भी बट रहा है, इसके जो बीच का हिस्सा है वो भी बट रहा है। ये एक पूरा बड यहाँ पे फॉर्म हो गया है, एक नया बड। और इस तरह से कई सारे बड्स बन जाएँगे, बड्स का चेन बनता जाएगा। तो यीस्ट कुछ इस तरह से रिप्रोड्यूस करते हैं। यीस्ट में Reproduction कुछ इस तरह से होता है, इसे आप माइक्रोस्कोप में देख भी सकते हैं। The small bulb like projection coming out from the yeast cell is called a bud.
ये एक ईस्ट का सेल है और इससे बाहर निकलता हुआ ये बल्ब की तरह का प्रोजेक्शन, बल्ब की तरह का बाहर निकला हुआ हिस्सा, यही बड कहलाता है। The bud gradually grows and gets detached from the parent cell and forms a new yeast cell. ये बड आगे चलकर बड़ा होता है और फाइनली अपने पेरेंट सेल से अलग हो जाता है, डिटैच हो जाता है, टूट जाता है और ऐसे निर्माण होता है एक नए ईस्ट के सेल का। The new yeast cell grows, matures and produces more yeast cell. तो ये जो अब नया ईस्ट का छोटा सेल बना है ये बड़ा होगा, मैच्योर होगा और फिर नए दूसरे ईस्ट के सेल्स को जन्म देगा इसी budding के प्रोसेस से। Sometimes another bud arises from the bud forming a chain of buds. जैसा कि यहाँ इस लास्ट वाले इमेज में दिखाया गया है कि बड एक नए बड से भी जनरेट हो सकता है। जैसे कि ये एक अकेला बड था जो सबसे पहले फॉर्म हुआ, उसके बाद इसी बड से एक नए बड का निर्माण हुआ, इसी बड से एक नया बड निकल गया और इससे एक नया बड निकल गया। तो इस तरह से बड का चेन बनता जाता है। यहाँ आप देखेंगे चेन ऑफ बड्स है और ये तरीका है जिससे ईस्ट बहुत जल्दी रिप्रोड्यूस कर पाते हैं। एक ही घंटों में वो बहुत ज़्यादा रिप्रोड्यूस कर लेते हैं। अगर न्यूट्रिशन हो उतनी, उनके लिए खाना हो उतना, तो वे पर्याप्त मात्रा में रिप्रोड्यूस कर सकते हैं काफ़ी कम समय में। If this process continues, a large number of yeast cells are produced in a short time. अगर ये प्रोसेस चलता रहा, ये चेन का बनना, नए बड्स का फॉर्म होना चलता रहा, और इसके चलते रहने के लिए कंडीशन एक ही है कि उनके लिए खाना पर्याप्त हो, न्यूट्रिशन पर्याप्त हो, पानी में जो हमने चीनी मिलाई थी, जो शुगर हमने मिलाया था, वो अगर पर्याप्त होगा तो ईस्ट का जो फॉर्मेशन है वो काफ़ी रैपिड है, काफ़ी तेज़ी से होता है और ये काफ़ी जल्दी और काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होगा। तो ये budding के बारे में था। आई होप आप ये समझ पाए हैं। अब हम पढ़ेंगे fragmentation के बारे में। You might have seen slimy green patches in ponds or in other stagnant water bodies. आपने पतले हरे धब्बे देखे होंगे पोखर में या फिर ऐसे पानी में जो रुका हुआ है। स्टैग्नेंट वाटर बॉडीज का मतलब है ऐसा पानी का स्रोत, ऐसा पानी का चश्मा कहिए, ये किसी गड्ढे का पानी भी हो सकता है। तो ऐसा पानी जो चल नहीं रहा है, तालाब या पोखर का पानी, गड्ढे का पानी, उसे हम स्टैग्नेंट वाटर बॉडीज कहते हैं। रुका हुआ पानी, स्टैग्नेंट वाटर का मतलब। तो ऐसे पानी में हमें हरे धब्बे दिखाई देते हैं, ग्रीन पैचेस का मतलब हरे धब्बे। दीज आर एल्गी. तो ये जो हरे धब्बे हैं इन्हें हम एल्गी कहते हैं, ये एल्गी होते हैं। When Water and nutrients are available, algae grow and multiply rapidly by fragmentation. जब पानी और न्यूट्रिएंट्स मतलब एल्गी का खाना अवेलेबल होता है, उपलब्ध होता है, तब एल्गी रैपिडली मल्टीप्लाई करता है, जल्दी जल्दी मल्टीप्लाई करता है और ग्रो भी करता है एक प्रोसेस से जिसका नाम है fragmentation. fragmentation का शाब्दिक मतलब है टूटना, टुकड़े होना। यहाँ बताया भी गया है कि an alga breaks up into two or more fragments. These fragments or pieces grow into new individuals. Alga algae का सिंगुलर है। अगर आप ए एल जी ए ई लिखेंगे इसका मतलब बहुत सारे एल्गाज, बहुत सारी एल्गी, और अगर एक एल्गी की बात हो रही है तो उसे हम एल्गा कहेंगे। ये एल्गा सिंगुलर है, ये प्लूरल है। तो ये जो एल्गा है ये किस तरह रिप्रोड्यूस करता है तो उसके बारे में बताया गया है कि एक एल्गा टूट जाता है, breaks up into two or more fragments, दो या दो से ज़्यादा टुकड़ों में ये एल्गा टूट जाता है। जैसा कि यहाँ इस इमेज में दिखाया गया है, ये एक बड़ा सा एल्गा था, ये दो टुकड़ों में टूट गया। अब ये जो दो नए टुकड़े हैं ये वापस से ग्रो करेंगे और दो बड़े-बड़े एल्गा बनाएंगे। This process continues and they cover a large area in a short period of time. तो ये जो fragmentation से टूटने का प्रोसेस है एल्गा का, ये चलता रहता है और ये जो हरे धब्बे की तरह का दिखने वाला एल्गा है ये काफ़ी जल्दी रिप्रोड्यूस कर पाता है अगर पानी हो और न्यूट्रिएंट्स अवेलेबल हो उसके लिए, क्योंकि जो नए एल्गा प्रोड्यूस होंगे वो ग्रो करने वाले हैं, बड़े होने वाले हैं। तो इनके बड़े होने के लिए चाहिए कि इनके लिए पर्याप्त मात्रा में फूड मतलब न्यूट्रिएंट्स उपलब्ध हों। तो अगर ऐसा है तो ये एल्गा काफ़ी जल्दी ग्रो करेंगे और बहुत छोटे समय में जो भी हमारी वाटर बॉडी है, मान लेते हैं तालाब है, तो उसे काफ़ी कम समय में ये कवर कर लेंगे, ढक लेंगे। तो यहाँ से आपको दो बातें याद रखनी चाहिए। पहला कि fragmentation का मतलब है टूट कर रिप्रोड्यूस करना, और ये fragmentation एल्गा में होता है। एल्गा सिंगुलर है, एल्गी प्लूरल है, और वाटर और न्यूट्रिएंट्स अवेलेबल हों तो ये काफ़ी जल्दी जल्दी ग्रो करते हैं। तो ये था आपका fragmentation के बारे में। आइए देखते हैं अब अगले एसेक्सुअल Reproduction के तरीके के बारे में, वो है स्पोर फॉर्मेशन। और ये आई बिलीव आखिरी है, इसके बाद हम सेक्सुअल Reproduction में एंटर करने वाले हैं। तो आइए जानें स्पोर फॉर्मेशन क्या होता है। In chapter 1 you learn that the fungi और fungi on a bread piece grow from spores which are present in the air. ये स्पोर्स बीज की तरह होते हैं और ये हवा में मौजूद होते हैं। इनके बारे में हमने चैप्टर 1 में पढ़ा था। तो ऐसा मानकर चलिए कि फंगाई के या फंगी के जो भी स्पोर्स हैं, जो भी बीज हैं, वो हवा में पहले से मौजूद हैं। अगर सुइटेबल कंडीशन मिलेगी फंगाई को ग्रो करने के लिए तो वो जो बीज हवा में मौजूद हैं वो अपने आप वहाँ पे आ जाएंगे और फंगाई फंगी ग्रो करने लगेगा। ये एक्सपेरिमेंट हमने चैप्टर वन में किया था। एक ब्रेड के टुकड़े को पानी में भिगोकर काफ़ी दिनों तक हमने छोड़ दिया था और दो तीन दिन बाद हमने ये पाया कि उसके ऊपर फंगी ग्रो कर रहा है। इसे हमने माइक्रोस्कोप से भी देखा था। तो इस एक्टिविटी को आपको एक बार और रिपीट करने कहा गया है, रिपीट एक्टिविटी 1.2। अगर आप चैप्टर वन को देखेंगे, देखिए ये है हमारा चैप्टर वन और नीचे है एक्टिविटी 1.2। ये वाली एक्टिविटी, इसमें हमने एक पीस ऑफ ब्रेड लिया था, ब्रेड का एक टुकड़ा लिया था, इसे मॉइशन किया था, मतलब भिगोया था और दो तीन दिनों तक छोड़ दिया था। फिर हमने दो तीन दिन बाद उसे ऑब्जर्व किया था तो हमें फूले हुए धब्बे दिखाई दिए थे, जो यहाँ पे इस इमेज में दिखाया गया है। ये फंगाई है या फंगी है जो कि ब्रेड के ऊपर ग्रो कर रहा है। तो इसी एक्टिविटी को दोबारा करने आपको कहा गया है। ये फंगाई किस तरह ग्रो करता है ये हमने चैप्टर वन में सीखा था। Observe the spores in the cotton like mesh और द ब्रेड. तो ब्रेड के ऊपर जो फूली हुई रुई की तरह की सी चीज हमें दिखाई दी, उसमें आपको स्पोर्स भी दिखाई देंगे अगर आप उन्हें ऑब्जर्व करें तो। यहाँ देखिए इस इमेज में स्पोर्स को दिखाया भी गया है। ये काले वाले छोटे-छोटे स्पोर्स हैं और इनके बारे में ये कहा गया है कि when spores are released they keep floating in the air as they are very light they can cover long distances. एक बार ये जो स्पोर्स हैं, ये जो बीजाणु हैं, बीज हैं फंगाई के, एक बार अगर हवा में चले जाते हैं तो ये फ्लोट करते रहते हैं, तैरते रहते हैं हवा में, उड़ते रहते हैं और ये काफ़ी दूरी तक जा सकते हैं, काफ़ी लंबा डिस्टेंस कवर कर सकते हैं। स्पोर्स को आप उन बीजों की तरह समझिए जो हवा में तैर रहे हैं और जहां भी उन्हें फेवरेबल कंडीशन मिलेगा, सही इन्वायरमेंट मिलेगा, वहां पे वो खुद ब खुद आ जाएंगे और फंगाई ग्रो करना शुरू हो जाएगी। यहाँ लिखा भी है स्पोर्स के बारे में, spores are asexual reproductive bodies. अगर स्पोर्स की मदद से कोई रिप्रोडक्शन हो रहा है, स्पोर्स की मदद से अगर कहीं फंगाई ग्रो कर रहा है, तो उस मोड ऑफ रिप्रोडक्शन को, उस रिप्रोडक्शन के तरीके को हम एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहते हैं। ये स्पोर फॉर्मेशन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का एक पार्ट है।
Each spore is covered by a hard protective coat to withstand unfavorable conditions such as high temperature and low humidity. तो ये जो स्पोर्स हैं ये एक हार्ड प्रोटेक्टिव कोट से कवर्ड रहते हैं। इनके ऊपर एक हार्ड कवरिंग होती है, एक लेयर होता है जो कि कठोर होता है और उन्हें बचाता है। किन चीज़ों से बचाता है? तो अनफेवरेबल कंडीशन से बचाता है। मान लेते हैं जैसे कि काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर हो जाए, काफ़ी ज़्यादा गर्मी हो जाए, तो स्पोर्स के अंदर की जो चीज़ है जो नए फंगाई को क्रिएट करने की क्षमता रखती है, वो डिस्ट्रॉय ना हो जाए ज़्यादा टेम्परेचर से, ख़राब ना हो जाए ज़्यादा टेम्परेचर से, इससे उनका जो ऊपर का कवरिंग होता है वो उन्हें बचाता है। या फिर ऐसा ही एक अनफेवरेबल कंडीशन है, जो अच्छा कंडीशन नहीं है उसे अनफेवरेबल कंडीशन कहते हैं, वो है लो ह्यूमिडिटी का होना, पानी की कमी का होना वातावरण में, नमी का कम होना। तो ऐसे अगर कंडीशंस होते हैं तो जो स्पोर्स के ऊपर का कोट है, जो ये काली वाली चीज़ें आप देख रहे हैं, ये बचाती हैं इनके अंदर की चीज़ों को, so they can survive for long time, ताकि ये काफ़ी ज़्यादा समय तक जी सकें, सर्वाइव कर सकें। Under favorable condition, a spore germinates and develops into a new individual. अगर इन स्पोर्स को अच्छा कंडीशन मिले जहां ये ग्रो कर सकते हों, तो वे अपने आप उस जगह पे आ जाते हैं और जर्मिनेट करते हैं। जिस तरह बीज जर्मिनेट करता है, अंकुरित होता है, उसी तरह ये भी जर्मिनेट करते हैं और डेवलप होना शुरू हो जाते हैं नए नए इंडिविजुअल्स में, नए नए फंगाई में। Plants such as moss and ferns also reproduce by means of spores. यहाँ दो प्लांट्स के नाम बताए गए हैं, एक है मॉस, दूसरा है फर्न्स, जो इस स्पोर फॉर्मेशन वाले टेक्निक से रिप्रोड्यूस करते हैं। तो आपको स्पोर फॉर्मेशन में इन दो प्लांट्स के नाम याद रखने चाहिए, क्योंकि आप इन्हें एग्जाम्पल में लिखेंगे कि स्पोर फॉर्मेशन किन दो प्लांट्स में होता है, तो मॉस और फर्न्स में होता है। ये स्पोर फॉर्मेशन क्या चीज़ है, कैसे स्पोर्स बनते हैं, इनके प्रोटेक्टिव कोटिंग के बारे में जानिए। ये काफ़ी दूरी तक ट्रैवल कर सकते हैं, इन्हें अच्छा कंडीशन मिलेगा, फेवरेबल कंडीशन मिलेगा, तो ये ग्रो कर सकते हैं। ये बातें आप स्पोर फॉर्मेशन के बारे में याद रखिए। तो इसी स्पोर फॉर्मेशन के साथ हमारा खत्म होता है एसेक्सुअल Reproduction वाला पार्ट। एसेक्सुअल Reproduction में काफ़ी सारे मोड्स हमने देखे। हमने स्पोर फॉर्मेशन देखा, इसके पहले हमने fragmentation देखा, फिर budding देखी, हमने vegetative propagation देखा, ये काफ़ी लंबा था, आप देखेंगे vegetative propagation यहाँ है।
और यहाँ शुरुआत हुई थी एसेक्सुअल Reproduction की। अब Reproduction का जो दूसरा तरीका है सेक्सुअल Reproduction, उसके बारे में जानेंगे। तो आइए देखें हमारा अगला सेक्शन 12.2 sexual Reproduction। You have learned earlier the structure of a flower. Flower के स्ट्रक्चर के बारे में, फूल के ढांचे के बारे में, फूल के अलग-अलग पार्ट्स के बारे में हमने पहले पढ़ा है। You know that the flowers are the reproductive parts of a plant. ये बात हमने ऊपर जानी कि पहले फूल आता है, उसके बाद फल आता है, फूल से ही फल आता है और फल में बीज होते हैं, ये बीज नए पौधों को जन्म देते हैं। सो फाइनली हमने ये कंक्लूजन निकाला कि जो फ्लावर है, जो फूल है, वो रिप्रोडक्टिव पार्ट है, वो नए पौधों को पैदा करने में, नए पौधों को रिप्रोड्यूस करने में मदद करता है। इसलिए फ्लावर हमारा रिप्रोडक्टिव पार्ट हुआ, ऐसा पार्ट जो रिप्रोड्यूस करने में मदद करे। तो प्लांट में जो फ्लावर्स हैं वो रिप्रोडक्टिव पार्ट्स हैं, ये हमने जाना है। Stamens are the male reproductive part and pistil is the female reproductive part. अगर आप स्टेमन और पिस्टिल को देखिएगा तो ये यहाँ पे दिखाई गई है, ये स्टेमन की इमेज है और यहाँ नीचे है पिस्टिल की इमेज। तो पिस्टिल जो है वो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है और स्टेमन जो है वो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है एक फ्लावर का, एक फूल के अंदर। ये कैसे काम करते हैं आइए जानें। तो स्टेमन और पिस्टिल के बारे में हमने यहाँ देख लिया। अब एक एक्टिविटी है, एक्टिविटी 12.4, जिसमें हमें कुछ फूल लेने हैं। Take a mustard, China rose और petunia flower and separate its reproductive parts. हमें एक मस्टर्ड का, चाइना रोज का या पेटूनिया का फूल लेना है और इसके रिप्रोडक्टिव पार्ट्स को, ये जो हमने स्टेमन और पिस्टिल देखा, इन पार्ट्स को अलग करना है उस फूल में से। Flowers which contain either only pistil और only stamens are called unisexual flowers. हमने यहाँ तक जाना है कि स्टेमन जो है वो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, पिस्टिल जो है वो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है। तो इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे जानिए कि अगर कोई ऐसा फ्लावर है जिसमें केवल पिस्टिल है या केवल स्टेमन है, तो वैसे फ्लावर को हम यूनिसेक्सुअल फ्लावर कहेंगे, क्योंकि उस फ्लावर में या तो केवल मेल वाला रिप्रोडक्टिव पार्ट है, या तो केवल स्टेमन है, या फिर केवल पिस्टिल है। तो वैसे फ्लावर को हम कह देंगे कि इस फ्लावर में एक ही सेक्सुअल पार्ट है, यूनी का मतलब एक, तो वैसे फ्लावर्स जिसमें एक ही सेक्सुअल पार्ट हो उसे हम यूनिसेक्सुअल फ्लावर कहेंगे, या तो स्टेमन हो या तो पिस्टिल हो। अच्छा, अब कुछ ऐसे भी फ्लावर्स हैं जिनमें ये दोनों ही पार्ट्स पाए जाते हैं, स्टेमन भी होता है मतलब मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट भी होता है और पिस्टिल भी होता है मतलब फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट भी होता है एक ही फ्लावर में। तो ऐसा कोई flower, flowers which contain both stamens and pistil are called bisexual flower. Bi का मतलब होता है दो, तो ऐसे फ्लावर्स जिसमें स्टेमन भी हो और पिस्टिल भी हो, ये दोनों एक साथ हों, तो वैसे फ्लावर को हम बाईसेक्सुअल फ्लावर कहेंगे। तो यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स और बाईसेक्सुअल फ्लावर्स आई होप आपको क्लियर हैं। अब यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं। ये जो हरे वाले हैं वो यूनिसेक्सुअल के एग्जाम्पल हैं और जो ये ब्लू वाले हैं, स्काई ब्लू वाले, ये बाइसेक्सुअल के एग्जाम्पल हैं। यहाँ पे देखिए आप, corn, papaya and cucumber produce unisexual flowers. तो ये कॉर्न, पपाया और कुकुम्बर यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स प्रोड्यूस करते हैं और whereas mustard, rose and petunia have bisexual flowers. मतलब मस्टर्ड, रोज और पेटूनिया का जो फूल होगा उसमें मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट दोनों ही होंगे। क्लियर है? बाइसेक्सुअल और यूनिसेक्सुअल के एग्जाम्पल में आप इन्हें लिख सकते हैं। ठीक है, अब आगे, both male and female unisexual flowers may be present in the same plant और इन डिफरेंट प्लांट्स। अगर यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स की बात करें तो ये दो तरीकों के हो सकते हैं। एक ऐसा फ्लावर जिसमें केवल मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, वो भी एक यूनिसेक्सुअल फ्लावर है, और एक ऐसा फ्लावर जिसमें केवल फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, मतलब केवल पिस्टिल है या फिर केवल स्टेमन है। ये दो तरह के यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स हो सकते हैं। ठीक है, तो Reproduction करने के लिए चाहिए कि एक मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट वाला फ्लावर भी हो, एक फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट वाला फ्लावर भी हो, ये दोनों के पार्ट्स मिलें तब जाके Reproduction होगा। तो ये दो तरह के फ्लावर्स के बारे में बताया जा रहा है, दो तरह के यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स के बारे में बताया जा रहा है कि ये हो सकता है एक ही प्लांट में हो, सेम प्लांट में हो, या फिर ये दो तरह के यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स अलग-अलग प्लांट में भी हो सकते हैं। Could you identify the anther and the filament of a stamen? Stamen हमारा मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, ये है स्टेमन की इमेज, यहाँ पे ये वाला है एंथर और ये वाला है फिलामेंट। आपसे डायग्राम पूछा जाएगा, इसलिए आप स्टेमन और पिस्टिल के पार्ट्स को ध्यान से देखिए। स्टेमन और पिस्टिल की इमेज भी आपको याद रहनी चाहिए कि कैसे दिखते हैं ये, एंथर कहाँ है और फिलामेंट कहाँ है। तो स्टेमन के पार्ट्स ये हुए, anther contain pollen grains which produce male gametes. तो ये है हमारा एंथर, इसके अंदर पोलन ग्रेन्स होते हैं छोटे-छोटे, और इन पोलन ग्रेन्स के अंदर मेल गैमेट्स होते हैं। इन्हें आप पॉइंट्स के फॉर्म में समझिए, ये छोटे-छोटे पॉइंट्स होते हैं, छोटे-छोटे पार्ट हैं, और यही वो मेल गैमेट है जो Reproduction कराता है, मतलब Reproduction में पार्टिसिपेट यही मेल गैमेट्स करते हैं। तो ये मेल गैमेट्स पाए कहाँ जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं पोलन ग्रेन्स के अंदर, और ये पोलन ग्रेन पाया जाता है इस एंथर में। अब हमने स्टेमन के बारे में जान लिया है, मेल गैमेट के बारे में जान लिया है, अब फीमेल के बारे में जानते हैं। A pistil consist of stigma, style and ovary. Pistil हमारा फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है। पिस्टिल की इमेज यहाँ नीचे दी हुई है। इसके अंदर स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी की बात की गई कि ये तीन पार्ट्स हैं पिस्टिल के। इसी ओवरी के अंदर ओव्यूल होता है। जिस तरह एंथर के ऊपर पोलन ग्रेन्स थे और इन पोलन ग्रेन्स के अंदर था मेल गैमेट, उसी तरह ये ओवरी है फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट और इसके अंदर ये जो डार्क ग्रीन वाला है ये है ओव्यूल। तो ये है फाइनल फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट जिसमें मेल गैमेट आएगा और फिर फ्यूजन होगा और फिर बनेगा सीड। आइए हम इसे देखते हैं। हमने ये देख लिया कि pistil consist of stigma, style and ovary. Pistil में स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी होता है। ओवरी के बारे में है कि ovary contains one और मोर ओव्यूल्स। ओवरी के अंदर जो मैंने आपको दिखाया ये डार्क ग्रीन वाला, तो एक ओवरी के अंदर संभव है कि एक से ज़्यादा भी ओव्यूल्स हो सकते हैं। द फीमेल गैमेट और the egg is formed in an ovule. तो फीमेल गैमेट या फिर एग कहिए इसे एक प्लांट का, तो ये इसी ओव्यूल के अंदर पाया जाता है। तो जब मेल गैमेट जो कि पोलन ग्रेन के अंदर पाया जाता है मेल पार्ट में, वो इस फीमेल गैमेट मतलब एग से जब मिलेगा तब होगा Reproduction, तब बनेगी एक तीसरी चीज, तब होगा सेक्सुअल Reproduction. तो हमने फीमेल गैमेट के लोकेशन को जान लिया, ये ओवरी के अंदर ओव्यूल में होता है, इसे एग भी कहते हैं। अब सेक्सुअल Reproduction के बारे में है कि in sexual reproduction a male and a female gamete fuse to form a zygote. अच्छा, यहाँ कुछ नए टर्म्स हैं। कहा गया है कि सेक्सुअल Reproduction में एक मेल और एक फीमेल गैमेट, गैमेट मतलब उनका पार्ट, उनका एग समझिए आप, जब फ्यूज करेगा, फ्यूज करेगा मतलब आपस में मिलेगा, तब जो बनेगा उसे कहते हैं zygote. मतलब मेल गैमेट और फीमेल गैमेट आपस में जब फ्यूज करेंगे, मिलेंगे, तो एक नई चीज बनेगी जिसे हम zygote कहेंगे। तो अगर आपसे पूछा जाए कि zygote क्या है, तो आप कहेंगे कि फ्लावर में सेक्सुअल Reproduction होते वक्त जब एक मेल गैमेट एक फीमेल गैमेट के साथ मिलता है, मतलब फ्यूज होता है, तब बनता है हमारा zygote. इसे धीरे-धीरे समझिए। अगर आप इसे पहली बार पढ़ रहे हैं तो यहाँ काफ़ी सारे टर्म्स हैं जो आपको नए लगेंगे। अगर आपको ये एक बार में नहीं समझ आए तो एक बार और देखिए इसे, आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। यहाँ बूझो का एक सवाल है कि Boojho wants to know how the male gamete in the pollen grain reaches the female gamete present in the ovule. हमने जाना कि Reproduction के लिए मेल गैमेट और फीमेल गैमेट का मिलना जरूरी है। तो बूझो ये जानना चाहता है कि मेल गैमेट जो कि यहाँ पोलन ग्रेन में इस एंथर पे प्रेजेंट है, ये कैसे पहुंचेगा फीमेल गैमेट के पास। ये दोनों तो संभव है अलग-अलग फ्लावर्स में होंगे, या फिर अगर एक भी फ्लावर में होंगे तो दूर दूर होंगे, एक साथ तो होंगे नहीं कि जब मन करेगा वो फ्यूज कर जाएंगे और zygote बना लेंगे, तो इन्हें ट्रैवल करना पड़ेगा। तो बूझो ये जानना चाहता है कि ये जो मेल गैमेट है ये फीमेल गैमेट के पास पहुंचेगा कैसे। तो इसी का आंसर है pollination. pollination वो तरीका है जिससे मेल गैमेट फीमेल गैमेट तक पहुंचता है, इन शॉर्ट। तो आइए जानें pollination क्या है। Generally pollen grains have a tough protective coat which prevents them from drying up. हमने पोलन ग्रेन्स के बारे में जाना। पोलन ग्रेन्स जो हैं उनके ऊपर प्रोटेक्टिव कोट होता है। जिस तरह स्पोर्स के ऊपर प्रोटेक्टिव कोट था, उसी तरह पोलन ग्रेन्स के ऊपर भी एक प्रोटेक्टिव कोट होता है, एक कवर होता है, नारियल के छिलके की तरह समझिए, जो उन्हें सूखने से बचाता है। अगर पोलन ग्रेन्स बिना प्रोटेक्टिव कोट के ऐसे सराउंडिंग में रहेंगे, उन पे धूप पड़ेगी, तो बहुत संभव है कि उनके अंदर का जो भी मटेरियल है वो सूख जाएगा, ड्राई अप हो जाएगा। तो उसे बचाने के लिए उनके ऊपर एक कवर होता है, कोट होता है। Since pollen grains are light, they can be carried by wind or water. तो चूंकि पोलन ग्रेन्स हल्के होते हैं, लाइट होते हैं, इसीलिए वे आसानी से हवा के द्वारा या फिर पानी के द्वारा कैरी किए जा सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह ले जाए जा सकते हैं। यहाँ पे बूझो का एक सवाल है कि Boojho wants to know why flowers are generally so colourful and fragrant, is it to attract insects? तो बूझो ये जानना चाहता है कि जो फूल हैं वो आमतौर पे इतने रंगीन क्यों होते हैं, इतने कलरफुल क्यों होते हैं और फूल सुगंधित भी क्यों होते हैं। क्या ये कीड़ों को अट्रैक्ट करने के लिए होता है, इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करने के लिए होता है, मतलब इंसेक्ट्स को अपनी तरफ खींचने के लिए होता है, अपने पास बुलाने के लिए होता है? तो हाँ, बिल्कुल ऐसा हो सकता है। और ये इंसेक्ट्स क्यों चाहिए एक फ्लावर को, क्या जरूरत पड़ती है फ्लावर को इंसेक्ट्स की, वो यहाँ पे लिखा है कि insects visit flowers and carry away pollen on their bodies. Pollen इनका रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, ऑर्गन नहीं कहिए, रिप्रोडक्टिव पार्ट है, जो इन्हें एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना है रिप्रोड्यूस करने के लिए। तो यहाँ पे इंसेक्ट्स काम में आते हैं। जो इंसेक्ट्स फूलों के ऊपर बैठते हैं, जैसे कि तितलियां जो एक फूल से दूसरे फूल तक जाती हैं, तो ये जो पोलन है इन तितलियों पे चिपक कर एक फूल से दूसरे फूल तक जा सकते हैं और इस तरह से रिप्रोडक्शन हो सकता है। तो यहाँ वही बात है कि इंसेक्ट्स फ्लावर पे आते हैं, फूल पे आते हैं और जो पोलन है उसे एक बॉडी से दूसरी बॉडी तक पहुंचा देते हैं। Some of the pollen lands on the stigma of a flower of the same kind. तो जब इंसेक्ट्स इन पोलन को एक जगह से दूसरी जगह ले जा रहे होते हैं तो ये इन पोलन्स को कहीं भी ले जा सकते हैं। तो इसमें दो केस बनता है, दो ऑप्शंस बनते हैं, उसी का हिंट है यहाँ कि संभव है कि कुछ पोलन जो है वो इंसेक्ट के द्वारा उसी तरह के फ्लावर पे, सेम काइंड मतलब उसी तरह के फ्लावर पे पहुँच जाए। मतलब अगर एक मेल पोलन ग्रेन है, मेल पोलन है, वो अगर उसी तरह के फ्लावर के स्टिग्मा पे पहुँच जाए, फीमेल पार्ट पे पहुँच जाए, तो Reproduction हो जाएगा। इसे एक सेकंड के लिए होल्ड कीजिए, इसे हम देखेंगे यहाँ पे। ये self pollination और cross pollination के बारे में है। अभी समझते हैं कि pollination क्या है। pollination की यहाँ डेफिनेशन है, the transfer of pollen from anther to the stigma of a flower is called pollination. Anther हमारा ये मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट था, तो यहाँ पे जो भी पोलन है वो इस स्टिग्मा तक पहुँच जाए, ये यहाँ पे लैंड करेगा पोलन, ये छोटा सा डॉट समझिए आप इसे, और ये इस स्टाइल से होते हुए यहाँ पे ट्यूब की तरह का स्ट्रक्चर होता है, ये अंदर यहाँ इस ओवरी तक पहुंचेगा और यहाँ पहुंच के ये फ्यूज करके zygote बनाएगा। मतलब इस पोलन का जो कि यहाँ था, यहाँ से यहाँ आना, यही pollination कहलाता है। pollination की डेफिनेशन यही है। एक बार और देखिए कि transfer of pollen from anther to the stigma of a flower is called pollination. तो pollination की डेफिनेशन आपसे पूछी ही जाएगी, इसे याद रखिएगा। और pollination के टाइप्स भी आपसे पूछे जाएंगे। ये दो टाइप से pollination होता है, एक है self pollination, दूसरा है cross pollination. तो ये दोनों डेफिनेशंस भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, इन्हें भी ध्यान से देखिए। If a pollen lands on the stigma of the same flower or another flower of the same plant, it is called self pollination. Self मतलब खुद का, अपना, मतलब बाइसेक्सुअल फ्लावर्स भी होते हैं जिसमें मेल और फीमेल पार्ट दोनों ही होता है। तो अगर पोलन एक ही फ्लावर के मेल पार्ट से फीमेल पार्ट पे चला जाए तो उसे भी हम self pollination कहेंगे, या फिर एक ही प्लांट के मेल वाले फ्लावर से फीमेल वाले फ्लावर तक पहुंच जाए पोलन, तो उसे भी हम self pollination कहेंगे। मतलब सेम फ्लावर में या सेम प्लांट के दूसरे फ्लावर्स में अगर pollination हो रहा है, पोलन ग्रेन एक जगह से दूसरी जगह आ रहा है और फिर Reproduction हो रहा है, तो उसे हम self pollination कहेंगे। और cross pollination इसका जस्ट उल्टा है कि when the pollen of a flower lands on the stigma of a flower of different plant of the same kind, it is called cross pollination. मतलब एक प्लांट का मेल पोलन अगर दूसरे प्लांट के फीमेल स्टिग्मा पे चला जाए, स्टिग्मा फीमेल ही होता है, पोलन मेल ही होता है, तो एक प्लांट का पोलन दूसरे प्लांट के स्टिग्मा पे जाए तो ऐसे में cross pollination होगा।
ये सेम काइंड को समझिए। सेम काइंड का मतलब है कि फ्लावर जब भी रिप्रोड्यूस करेंगे, मान लेते हैं किसी एक तरह के प्लांट का फ्लावर है तो वो उसी तरह के प्लांट के फ्लावर के साथ रिप्रोड्यूस करेगा। मतलब फ्लावर Reproduction करें, मतलब फ्लावर के मेल और फीमेल गैमेट्स आपस में मिलकर zygote बनाएं, इसके लिए ज़रूरी ये है कि फ्लावर एक ही तरह के हों। इसे आप ऐसे भी समझ सकते हैं जैसे कि अगर दो जानवर बच्चों को जन्म देते हैं तो वो एक ही तरह के जानवर होने चाहिए। तो सेम काइंड से यहाँ वही मतलब है कि एक तरह का फ्लावर अपने तरह के दूसरे फ्लावर्स के साथ ही रिप्रोड्यूस करेगा। तो self pollination में अगर अपने ही प्लांट के अंदर के दूसरे फ्लावर्स के साथ रिप्रोड्यूस हो जाए, या अगर बाइसेक्सुअल फ्लावर है तो एक ही फ्लावर में मेल से फीमेल पे चला जाए पोलन ग्रेन, तो वैसे को हम self pollination कहेंगे। और अगर दूसरे प्लांट के फ्लावर पे पोलन ग्रेन चला गया है और फिर वहाँ हमारा zygote बन रहा है तो उसे हम cross pollination कहेंगे। pollination की डेफिनेशन, self pollination और cross pollination विथ ये वाला डायग्राम, ये दोनों डायग्राम स्टेमन का और पिस्टिल का, और साथ में self pollination कैसे हो रहा है ये वाला, और ये cross pollination कैसे हो रहा है ये वाला, इसे आप याद रखेंगे और अगर एग्जाम में बनाएंगे भी इसे अपनी कॉपी में तो काफ़ी अच्छे मार्क्स मिलेंगे आपको। फर्टिलाइजेशन कैसे होता है और zygote कैसे बनता है, इसकी इमेज है यहाँ, इसे हम फर्टिलाइजेशन में देखेंगे। तो आइए देखें, ये हमारा फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन ये आगे की चीज़ है, जब pollination हमारा हो चुका है सेक्सुअल Reproduction में, मतलब पोलन ग्रेन मेल से फीमेल तक पहुंच चुका है, तो अब उसके आगे का जो कार्यक्रम है वो है फर्टिलाइजेशन। वो देखिए क्या है, the cell which results after fusion of gametes is called the zygote. तो यहाँ किन गैमेट्स की बात हो रही है, मेल गैमेट और फीमेल गैमेट की बात हो रही है। तो एक फ्लावर का मेल गैमेट और फीमेल गैमेट जब मिला है, या फिर अलग-अलग फ्लावर्स के मेल और फीमेल गैमेट्स मिले हैं, self pollination हुआ है या फिर cross pollination हुआ है, तो ये दोनों मिलने के बाद, फ्यूज करने के बाद जो नया सेल बनाते हैं उसे हम zygote कहते हैं। ये हमने ऊपर भी देखा है कि zygote क्या होता है। अच्छा, अब है फर्टिलाइजेशन की डेफिनेशन। वो कुछ ऐसे है कि the process of fusion of male and female gametes to form a zygote is called fertilization. Male और फीमेल गैमेट के मिलकर zygote बनाने वाले प्रोसेस को ही हम फर्टिलाइजेशन कहते हैं। अच्छा, अब ये मेल और फीमेल गैमेट्स मिलकर zygote बनाएं, ये zygote जब बड़ा होगा, मैच्योर होगा, तो क्या बनेगा? तो यहाँ पे है कि the zygote develops into an embryo, या फिर इसे embryo पढ़िए। तो zygote बड़ा होकर embryo या embryo बनाता है। तो ये हमने देखा फर्टिलाइजेशन के बारे में। अगला सेक्शन है हमारा 12.3 फ्रूट एंड seed formation, फल का बनना और बीज का बनना। यहाँ एक फल की फोटो दिखाई गई है, ये हमारा सेब है और इसके अंदर ये दो छोटे-छोटे बीज हैं। तो ये फल कैसे बनता है, इसके अंदर ये बीज कैसे आते हैं, तो फ्रूट और seed formation में यही जानेंगे। छोटा सा सेक्शन है, आइए देखते हैं। After fertilization, the ovary grows into a fruit and other parts of the flower fall off. Ovary कहाँ था ये देखिए, ये हमारा पिस्टल के अंदर ये था ओवरी जिसके अंदर था ओव्यूल। तो कहा जा रहा है कि जब zygote बन जाएगा फर्टिलाइजेशन होने के बाद, तो ये जो ओवरी है वो बड़ा होना शुरू होगा, ग्रो करना शुरू करेगा और ये ग्रो करके बनेगा फ्रूट। और फ्लावर के बाकी जो पार्ट्स थे, ये स्टिग्मा, स्टाइल, ये नीचे का डंठल, ये सभी फॉल ऑफ कर जाएँगे, गिर जाएँगे टूटकर, फ्लावर मुरझा जाएगा और डेवलप करना शुरू होगा ये ओवरी। तो ये ओवरी फल बनता है और ये जो ओव्यूल हैं ये बनते हैं seeds. The fruit is the ripened ovary. Ovary जब पक जाता है तो हमें फ्रूट मिलता है, फल जो हम खाते हैं वो एक पका हुआ ओवरी है। The seeds develop from the ovules. Ovule ये डार्क ग्रीन वाला पोर्शन है और इनके अंदर जो ये येलो डॉट्स आपको दिख रहे हैं ये जाकर बनने वाले हैं हमारे सीड्स और ओवरी ग्रो करने वाला है फ्रूट में। और ये बाकी के पार्ट फ्लावर के अब फॉल ऑफ हो चुके हैं, गिर चुके हैं, मुरझा चुके हैं। इसके पहले हमने जाना है कि फर्टिलाइजेशन होने के बाद मेल और फीमेल गैमेट के फ्यूज करने के बाद एक साथ zygote बनता है और zygote बड़ा होकर embryo बनता है या embryo बनता है। तो ये embryo सीड का पार्ट बनता है, बीज का पार्ट बनता है। इसे यहाँ लिखा गया है कि the seed contains an embryo enclosed in a protective seed coat. Embryo जो फर्टिलाइजेशन होने के बाद बना वो सीड के अंदर होता है और जो भी बीज आप देखते हैं उस बीज के ऊपर एक कोट होती है, एक कवरिंग होती है, वो प्रोटेक्शन के लिए होती है। और ये सीड हमारा फ्रूट के अंदर होता है, जो ये ओवरी ग्रो होकर फ्रूट बना, इसके अंदर हमें ये सीड्स मिलते हैं जो कि embryo है जो फर्टिलाइजेशन के बाद बना था। तो आई होप आपको ये क्लियर है पूरा picture. Some fruits are fleshy and juicy such as mango and orange. कुछ जो फल हैं उनमें ज़्यादा फ्लेश होता है, ज़्यादा गूदा होता है और ज़्यादा रस भी निकलता है उनसे, जूसी होते हैं, जूस ज़्यादा होता है उनके अंदर। जैसे कि दो एग्जाम्पल दिए गए हैं, एक आम और दूसरा संतरा, orange. Some fruits are hard like almonds and walnut. दूसरे जो कुछ फ्रूट हैं वो कड़े होते हैं, हार्ड होते हैं, जैसे कि आलमंड और वॉलनट का एग्जांपल दिया गया है। 12.12 ए में ये एक फ्रूट है जो सेब है, इसे आप फ्लेशी और जूसी कह सकते हैं। और ये एक आलमंड है, बादाम है, ये हार्ड है, कड़ा है। तो ये दो तरह के फ्रूट्स के बारे में था कि कुछ फ्लेशी और जूसी होते हैं, कुछ हार्ड होते हैं, जैसे कि आलमंड और वॉलनट। अगला सेक्शन है हमारा सीड डिस्पर्सल के बारे में कि बीज एक जगह से दूसरी जगह कैसे जाते हैं। फर्टिलाइजेशन के पूरे प्रोसेस के कंप्लीट होने के बाद, फ्रूट बनने के बाद उसके अंदर सीड तो आ गया है, फ्रूट के अंदर अब सीड है, ये एक जगह से दूसरी जगह किस तरह जाता है, अब इसके बारे में है सेक्शन 12.4 सीड डिस्पर्सल। डिस्पर्सल मतलब एक जगह से दूसरी जगह जाना। In nature same kind of plants grow at different places. हम आसपास देखते हैं कि एक ही तरह का पौधा, जैसे कि आम का पौधा, अलग-अलग जगहों पे उगता है। बहुत सारे जगहों पे आम का पौधा हमें मिलता है। This happens because seeds are dispersed to different places. ऐसा इसलिए होता है कि आम का जो बीज है वो अलग-अलग जगहों तक पहुंचा और फिर वहां पे आम के पेड़ उगने शुरू हुए। Sometimes after a walk through a forest or a field or a park, you may have found seeds or fruits sticking to your clothes. कुछ समय जब आप एक जंगल से गुजर रहे हों या एक पार्क में घूम रहे हों तो आपको अपने कपड़ों पर कुछ फल के बीज चिपके हुए मिलेंगे। Did you try to observe how these seeds were clinging to your clothes? Clinging का मतलब है चिपकना। तो क्या आपने कभी ऑब्जर्व करने की कोशिश की है कि ये जो बीज आपके कपड़ों पर चिपक जाते हैं पेड़ों के पास से या किसी जंगल से गुजरने के बाद, ये कैसे चिपकते हैं आपके कपड़ों पर? क्या आपने कभी नोटिस किया है? What do you think will happen if all seeds of a plant were to fall at the same place and grow there? आप क्या सोचते हैं क्या होता अगर एक पेड़ के सारे बीज एक ही जगह पे गिर जाते और वहीं ग्रो करना शुरू कर देते? मतलब मान लेते हैं एक पौधे के पास 10 बीज थे, वो दसों बीज एक ही जगह पे गिर गए जमीन पे और वहीं पे 10 पौधे एक साथ ग्रो करना शुरू कर रहे हैं, तो आप क्या सोचते हैं क्या दिक्कत आएगी? There would be severe competition for sunlight, water, minerals and space. अब चूंकि 10 पौधे एक साथ ग्रो कर रहे हैं एक ही जगह पे बहुत छोटे एरिया में, तो ऐसे में सारे पौधों को सनलाइट चाहिए, सारे पौधों को वाटर चाहिए, मिनरल्स चाहिए और जगह चाहिए ग्रो करने के लिए, तो ये चीज़ें उन्हें कम मिलेंगी, कंपटीशन बहुत ज़्यादा हो जाएगा। हर पौधा सनलाइट को ढूंढेगा, हर पौधा ज़मीन से वाटर खींचने की कोशिश करेगा। तो ऐसे में जब 10 पौधे एक छोटे से जगह में इन सभी चीज़ों को एब्जॉर्ब करने की कोशिश कर रहे हैं तो हर पौधे को ये बहुत कम मिलेगा, सनलाइट भी बहुत कम मिलेगा, वाटर और मिनरल्स भी बहुत कम मिलेंगे, तो भुखमरी वाली हालत हो जाएगी पौधों की। As a result the seeds would not grow into healthy plants. तो ऐसे में क्या होगा, जब उन्हें प्रॉपर सनलाइट, प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा सभी पौधों को जो एक साथ एक ही जगह पे ग्रो कर रहे हैं, तो वे अच्छे पौधे नहीं बन पाएंगे, वो हेल्दी प्लांट्स नहीं बनेंगे और वो ढंग से ग्रो भी नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए ये ज़रूरी है कि प्लांट के जितने भी बीज हैं वो अलग-अलग जगह तक पहुंचें और अलग-अलग जगहों पे पेड़ बनकर ग्रो करें, ताकि उन्हें ये सारी चीज़ें पर्याप्त मात्रा में मिल सके। Plants benefit by seed dispersal. It prevents competition between the plant and its own seedling for sunlight, water and minerals. जब एक पौधे का बीज एक जगह से दूसरी जगह चला जाता है तो इससे पौधे को फायदा ये होता है कि पौधे को आपस में फाइट नहीं करना पड़ता इन रिसोर्सेस के लिए। जैसे कि अगर पेरेंट प्लांट के पास ही बीज गिर जाए, मान लेते हैं आम का एक बड़ा पेड़ था और उसका बीज उसी पौधे के पास गिरकर वहीं से ग्रो करना शुरू करता है, तो जो पहले से बड़ा प्लांट था उसके साथ उसका कंपटीशन हो जाएगा। जो वाटर और न्यूट्रिएंट वो जमीन के अंदर से खींच रहा था, अभी नया पौधा भी वाटर और न्यूट्रिएंट्स खींचना शुरू करेगा, तो दोनों को कम कम मिलेगा, कंपटीशन बढ़ जाएगा। तो डिस्पर्सल से ये फायदा है कि जितने भी प्लांट ग्रो करने वाले हैं सबको प्रचुर मात्रा में, पर्याप्त मात्रा में सनलाइट, वाटर, न्यूट्रिएंट, मिनरल्स ये सारे मिलेंगे। अच्छा, तो सीड डिस्पर्सल का, सीड का, बीज का एक जगह से दूसरी जगह जाने का ये एक फायदा हुआ कि कंपटीशन खत्म हो गया, सबको भरपेट भोजन मिलेगा, सनलाइट मिलेगा। दूसरा फायदा ये है कि it also enables the plants to invade new habitats for wider distribution. Habitats का मतलब है लिविंग और ड्वेलिंग प्लेस, जहाँ पे कोई जीव रहता है उसे हैबिटेट कहते हैं। तो प्लांट के सीड अलग-अलग जगहों पे जाते हैं, वहाँ पे ग्रो करते हैं, तो उन्हें उस जगह को कैप्चर करने की, इन्वेड करने की आज़ादी होती है, उस जगह को हथियाने की आज़ादी होती है और वे एक काफ़ी बड़े एरिया को कवर कर पाते हैं, जिससे हमें एक तरह के पौधे अलग-अलग जगहों पे दिखाई देते हैं। ये सीड डिस्पर्सल के कारण होता है और सीड डिस्पर्सल के ये दो फायदे हुए। Seeds and fruits of plants are carried away by wind, water and animals. एक प्लांट के सीड किन तरीकों से एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, तो वे या तो विंड की सहायता से, हवा की सहायता से, पानी की सहायता से या फिर जानवरों की सहायता से एक जगह से दूसरी जगह जा पाते हैं। Winged seeds such as those of drumstick and maple, light seeds of grasses और hairy seeds of ark and hairy fruit of sunflower get blown off with the wind to far away places. तो कुछ ऐसे पंख वाले सीड हैं, विंग्ड सीड हैं, ऐसे बीज जो उड़ सकते हों, कुछ इस तरह के बीज, इनमें पंख की सी व्यवस्था है। तो ऐसे सीड्स कौन-कौन से हैं, उनके नाम यहाँ बताए गए हैं कि ड्रम स्टिक का सीड हो, मैपल का सीड हो, या फिर जो हल्के घास हैं उनका बीज हो, सूरजमुखी का फल हो, ये हवा के द्वारा काफी दूर तक बहकर पहुँच जाता है, हवा में उड़कर पहुँच जाता है। Some seeds are dispersed by water. कुछ ऐसे भी सीड्स हैं, कुछ ऐसे बीज हैं जो पानी के द्वारा एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। These fruits और seeds usually develop floating ability in the form of spongy और fibrous coat as in coconut. तो जैसा कि नारियल में होता है, जो पानी की सहायता से एक जगह से दूसरी जगह जाता है, तो ये अगर काफ़ी दिनों तक पानी में रहे तो ये फूल कर तैरने की क्षमता डेवलप कर लेता है, तैरने की एबिलिटी डेवलप कर लेता है। इसका जो ऊपरी सतह है वो फाइब्रस होता है, फाइबर का बना होता है, ये स्पॉन्जी बन जाता है बहुत दिनों तक पानी में रहने के बाद, और ये आसानी से तैर पाता है ताकि पानी में काफ़ी दूरी तक ये ट्रैवल कर सके और दूसरे किनारों तक पहुँच सके। Some seeds are dispersed by animal, specially spiny seeds with hooks which get attached to the bodies of animals and are carried to distant places. कुछ ऐसे सीड्स हैं जो कांटेदार होते हैं, स्पाइनी होते हैं और वे जानवरों के शरीरों पर चिपक जाते हैं, उनसे लग जाते हैं, हुक कर जाते हैं और काफ़ी दूर तक चले जाते हैं जानवरों की सहायता से, जानवरों की बॉडी पर चिपक कर। Examples are Xanthium figure 12.15। तो ये है ज़ैंथियम की इमेज। इसमें ये जो हुक्स आप देख रहे हैं ये जानवर की बॉडी पे चिपक जाएँगे और जानवर इन्हें एक जगह से दूसरी जगह ले जाएँगे बड़ी आसानी से। Some seeds are dispersed when the fruits burst into sudden jerks. कुछ ऐसे भी फल हैं, कुछ ऐसे भी फ्रूट्स हैं जिनके अंदर जो सीड होता है वो डिस्पर्स होता है उनके फूटने के कारण। वे बंद रहते हैं आमतौर पे और वे जब खुलते हैं तो एक झटके के साथ खुलते हैं, फूटते हैं इनफैक्ट, और उनके अंदर जो सीड होता है वो दूरी तक फेंक दिया जाता है उस फूटने के कारण। तो सडन जर्क, एक झटके के साथ फूटना उनका सीड्स को दूर तक ले जाता है, दूर तक डिस्पर्स करा पाता है। The seeds are scattered far from the parent plant. तो ऐसे में जो बीज है, वो जो पेरेंट प्लांट है, जो ओरिजिनल प्लांट है जिसका वो सीड है, वो दूर तक पहुँच जाता है इस जर्क, इस झटके के कारण। This happens in the case of castor and balsam. तो ये झटके के साथ जिनके सीड फूटते हों, जिनके फल फूटते हों, इनफैक्ट सीड नहीं, तो ऐसे दो प्लांट्स के नाम बताए गए हैं, वो है एक कैस्टर, दूसरा है बल्सम, जो झटके के साथ फूटते हैं और इनके सीड पेरेंट प्लांट से दूर जाकर गिरते हैं और वहां वे डेवलप होते हैं। तो ये था सीड डिस्पर्सल के बारे में और इसी के साथ खत्म होता है आपका ये चैप्टर। इसमें हमने पढ़ा सेक्सुअल और एसेक्सुअल Reproduction के बहुत सारे मोड्स के बारे में। मुझे उम्मीद है आपको ये चैप्टर समझ आया होगा। अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूँ आपसे चैप्टर 13 के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।